हेलो एस्टुडेंट्स मैं सदाम हुसेन आप सबका मस्ट क्लासेज में तहे दिल से स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को साइन्स विज्ञान कप्छा 10 2018 के एनुल एक्जाम के सेकेंड सिटिंग दियुतिय पाली में आये हुए बीबियाई अब्जेक्टिव क्वेशनों का सुलूसन करूँगा ठीक है और इस वीडियो के माद्यम से आपको सेयर करूँगा आप अंत तक वीडियो को पूरा वाज करें इसी टाइप के क्वेशन्स अगामी एक्जाम जो 2020 में होने वाले हैं उसमें आएंगे इसलिए आप वीडियो को पूरा वाज करें ताकि अदामे एक्जाम में आप बहतरीन से बहतरीन तरीके से उसका एंसर दे सके ठीक है लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट करूँगा कि अगर आप पहली बर हमारे चैनल मस्त क्लासिस पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाला जो बेल आइकन होता है उसे क्लिक कर लें ताकि कोई भी वीडियो डाला जाए तो सबसे पहले आपको नोटिपीकिसन मिल जाए आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों फ्रेंड्सों और मित्रों में शेयर किजिए इटीजर न्यूए एजुकेशन चैनल आप सब की सुपोर्ट की ज़रूरत है मैं आप सब का सदा आभारी रहूंगा आप सब वीडियो को पुरा सुपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज्यादा लोगों को इस चैनल से जोड़िए इस चैनल मैं अपना 100% आपको दे रहा हूँ आप सब सिफ एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को इस चैनल से जोड़िए आपकी एक लाइक हमारी होसला को बढ़ाने के लिए काफी होता है ना दोस्तों तो आएए शुरू करते हैं इस वीडियो में आपको दोहे रठा रखे ए आपको भी एंसर देना है फिर उसके बाद मैं आपको एंसर बताऊंगा जिसे आप मिला सकते हैं कि मेरा एंसर सही है कि नहीं मेरी कितनी तैयारी हुई है और जो आपको सटीक एंसर लगता है वो बताईए और अपनी कमियों को इस वीडियो के माध्यम से दूर करने की कोशि है कि मैंने पहले पढ़के देखिए चाले संग के पहले अबजेक्टिव अस्तुनिष प्रसने आते थे कि निमना अंकित बहुल विकल्पी प्रसनों में से सही विकल्प चुने चाले स्कुशनों में से एक सही एंसर होता था जिसको में चूच करना होता है ना पहला है कि ग गुलिये दरपण का द्वारक ठीक है तो देखिए गुलिये दरपण इस तरह से होता है एक पाठी हो गया एक पाठी धर से होता है न तो यही जो है उसका पूचर प्रावर्तक प्रिष्ट का बिर्तकार सीमा यह जो है सीमा इस सीमा को क्या कहते बताना है इसको तो इसको हम ल सर्जोगा डी जई आए दूसरा कोसंस पर नजर डालते हैं जिसमें लिखा है निमलेकित में से कौन उत्तल दरपड की फोकस दुरी है जिसकी वक्रता 32 cm है ठीक है इसको नुमेरिकल स्टाइब के है न इसमें आर दिया है 32 cm इसकी फोकस दुरी पूछ रहा है ठीक है न इसका क हम लोगों ने पड़ा है R by 2 यह भी याद रखिएगा कि उत्तल दरपड में फोकस दुरी प्लस में होती है इसलिए इसका एंसर जितना भी यह दोनों नेगेटिव नजर आ रहा है न वो तो होगा ही नहीं होगा तो R by 2 होता है तो R कमांड 32 और यहां 2 पोड कर देंगे तो खोई आ है और अपने कमीर को दूर कीजिये अगला कोसल मैं दिखाता हो ।री कोसल खैए नेखर के सामने जो है तीन कोसल लिखा है कि यह यह दी किसी बींब का पर टो मतलब वस्तु और D है अभासी और उल्टा तो देखिए किसी भी चीज में अगर नेगेटिव आ जाता है तो उससे उल्टा परत्वीम बनता है जो परत्वीम में उल्टा है वो वास्तविक भी होता है तीन का जो होगा करेक्ट एंसर एस आए ठीक है आईए अगला कोशन पर नजर डालते हैं चार कोशन क्या कह रहा है आपके सामने चार कोशन है नेत्र में परवेश करने वाली परकास किरनों का अधिकांस अपवर्तन होता है पहला ओप्शन है नेत्रोद अंतर प्रिष्ट पर दुसरा है अभी नेत्र के अंतर प्रिष्ट प डी है इन में से कोई नहीं तो आप लोग इसका एंसर बताईए आपके कमेंट का इंतजार कर रहा हूँ बहुत सारे इस्टूडेंट इसका सही जवाब दे रहे हैं इसका जो करेक्ट एंसर होगा 4 का जो होगा C है जो परकास जो होती है कौर्णिया के बाहरी प्रिश्य अपवर्तित होती है ना इसलिए 4 का C होगा आई आपको 5 कोशन्स पढ़के बताता हूँ जिसमें लिखा है जब सूर्ज का परकास वायू मंडल से गुजरता है तो वायू के सुच में कड़ है किस रंग के परकास को अधिक परबलता से परकिर्णिट करते हैं पहला है अफसल लाल दुसरा है नारंगी C है हरा D है निला मताई इसका एंसर क्या होगा आईए मैं आपको इसका एंसर बताता हूँ कि निला जो रंग होता है उसका परकिर्णन सबसे ज़्यादा होता है जिसके कारण वस हमें अकास जो होता है नीला दिखाई देता है यह भी questions पर इछा में आते है अकास का रंग नीला क्यों दिखाई देता है तो इसका आपका answer इसमें ही बताना होका कि निले रंग का जो पर किर्णन होता है a scattering of blue colors is larger than some colors जो अलग जो colors है उसके अप्यक्षा इसका जादा होता है इसलिए ये अकास निला दिखाई देता है और इसलिए 5 कभी जोगा D सही है ठीक है आईए अगले questions पर नज़र डालते हैं 6 जो question है भारत में उत्पादित प्रतियावर्ती धा विदुधारा की आवरिती है प्रतियावर्ती धारा alternating current की जो आवरिती है frequency है वो बताना है कि भारत में कितना होता है पहला option है 50 Hz है हज जो है वो आवरिती का एसा ही मात्रक है है न यह भी पुझता है यादर कि हर्ट बोलते हैं दूसरा है 60 Hz है C है 70 Hz और D है 80 Hz तो इसका जो correct answer होगा भारत में उत्पादित प्रतियावर्ती धारा की जो आवरिती होती है वो 50 Hz होती है 6 का जो है एस है ठीक है आईए अब आप लोग को आगे की questions की ओर ले चलते हैं और दिखाते हैं देखिए आपके सामने जो है 7 questions जो है उसमें लिखा हुआ है किसी वोल्ट मीटर के स्केल पर 0 वोल्ट और 1 वोल्ट के बीच 20 विभाजन चिन है ना तो उस वोल्ट मीटर का अल्पत माप होगा इसको list count कहते हैं पहला है 0.5B दूसरा option है 0.05B ठीक है दूसरा है 0.005B C है 0.0005B यहना 0 से 1 वोल्ट के बीच 20 विभाजन किया गया है तो बताना है कितना होगा तो देखिए 0 और 1 है इसमें क्या करते हैं एक वोल्ट में 20 विभाजन किया इसमें भाग कर लेते हैं तो पहले देखिए 20 जब आप एक में भाग करेंगे तो क्या होगा मैं उसको दिखा देता हूँ तो 0.0 आया नहीं कट रहा एक और 0 बेठाएंगे 100 होगा तो 20 पाचे 100 तो कितना होगा 0.05 होगा है ना तो इसका जो करेंट एंसर होगा साथ का कि 0 वोल्ट से 1 वोल्ट के बिच अगर 20 विभाजन हो तो वोल्ट मीटर का अल्प मापांक जो होता है 0.05 भी होता है तो इसलिए 7 का जो होगा करेंट एंसर 20 है तो आईए अगले questions पे नजरे डालते हैं लिखा है 1 micro ampere विदुद्धारा निमलिकित में कौन सी है पहला option है 10 के पावर माइनस 4 ampere ampere जो है विदुद्धारा का एसा यूनिट है दूसरा है 10 के पावर माइनस 5 ampere C है 10 के पावर माइनस 6 ampere और D है 10 के पावर माइनस 7 ampere तो बताईए इसका क्या correct answer होगा ठीक है बहुत सारे students का answer C आ रहा है आईए मैं बताता हूँ और मेरे answer से आप लोग मिलाके और yes बताईए कि मेरा yes लिखिएगा कि हाँ मेरा सही है yes के रूप में तो देकि micro का मतलब होता है माइनस 6 10 के पावर में ठीक है ना 10 के पावर क्या होता है माइनस 6 तो यहाँ पर questions में micro आया है ना इसलिए इस questions का जो stick answer होगा micro ampere का मतलब जो होगा 10 के पावर माइनस 6 ampere होगा ठीक है आगे questions देखिए गार किसी छड़ चुम्बक के अंदर चुम्बक की छेत्र रिखाओं की दीशा क्या होती है पहला उत्तर्स दुरू से दच्छिड दुरू दूसरा दच्छिड दुरू से उत्तर दुरू C है उत्तर दुरू से पच्छमी दुरू हाँ D है दच्छिड धुरू से पश्चिमी धुरू, बताए इसका एंसर क्या होगा, आईए मैं इसका एंसर बताता हूं, देखी चुमब की छेतरी रखाये जो होती है, इस तरह से प्लेट होता है, इधर नौर्थ पोल होता है, इधर स्थाग पोल, तो उत्री धुरू से नि सही है, आईए अब 10 कोशन्स को नजर देखते हैं, 10 कोशन्स पर, घरेलू विदुद परिपत में उदासिन तार का रंग होता है, उदासिन तार का रंग बताना है, ठीक है, पहला अप्शन है लाल, दुसरा हरा, C है काला, D है पिला, बताए इसका करेक्ट एंसर क्या होगा देखिए जो गरम तार होता है, उसका रंग लाल होता है, जो घँदासिन तार होता है, उसका रंग कैसा होता है, काला होता है, इसलिए 10 का जो करेक्ट एंसर होगा, C सही है काला आईए अगला कोशन से गारप पे नजर डालते हैं किस युक्ती में विभक्त वलय जो होता है दिक परिवर्तन का कार्ज करता है पहला विदुद जनित्रे, बी है विदुद मोटर, सी है गेलवेनो मीटर, डी है वोल्ट मीटर बताईए आप लोग इसका क्या एंसर होगा जो वलय होते हैं दिक परिवर्तन करते हैं विभक्त होते हैं, टूटे हुए होते हैं, दो बराबर भागों में बटे होते हैं तो बताना है कौन सा एंसर सही होगा आईए मैं इसका correct answer बताता हूँ कि किसी जुट्टी में विभक्त हो लए दिव परिवर्तन का जो कार्ज करता है वो होता है विदूत मोटर किसमें होता है विदूत मोटर मिसले 11 का जोगा correct answer भी है आप लोग भी answer इसी तरह से मेरे answer से मिलाते रहेए और अपना comment बताते रहेए कि कितना मेरा सही हो रहा है और इस वीडियो को आप लोग share कर दीजिए जल्द से जल्द आप लोग उपने दोस्तों में वीडियो को share कीजिए लाइक कर दीजिए अगर पहली बार आप चैनल स्क्राइए तो subscribe कर दीजिए आईए अब 12 questions पढ़ता हूँ लिख है जल्द विदू से जयंत्र किस उर्जा को विदूत उर्जा में रुपांत्री करता है पहला तापी उर्जा दूसरा नाविकी उर्जा C है सौर उर्जा D है इस्तित उर्जा पताए इसका क्या होगा देखिए जल्द जो होता है इस्तिर रहता है फिर उसको विदूत में परिवर्थित करता है इसलिए जल्द विदूत उर्जा को ही विदूत उर्जा में रुपांत्री करती है इसलिए 12 कर जो होगा करेक्ट एंसर D सही होगा तीक है आईए आगे के questions आपको दिखाता हूँ तेरा question तेरा में लिखा है नरवरा नाभिक्य बिदुन सयत्र किस राज में इस्तित है पहला राजस्थान दुसरा महाराष्ट C है उत्तर पर्देश D है गुजरात यह easy सवाल है आप लोग इससे पढ़े होंगे नरवरा बताना है तो आईए मैं इसका एंसर बताता हूँ तेरा का जो होगा नरवरा नाभिक्य बिदु सेंत्र महाराष्ट मिश्थित है इसलिए तेरा का जो होगा बी करेक्ट एंसर है किसी किसी बुक में उत्तर पर्देश देता है जो की गलत है आप लोग इसे महाराष्ट लगा लगा लिजिए अगर सरी ठीक है आगे देखिए चुदर जो सवाल है उसमें लिखा हुआ है निमलिकित में से कौन सा बुजा हुआ चुना है बुजा हुआ चुना का सुत्र बताना है यह आपका कमेश्टी से लिखा गया कोशन से पहला अप्षन है C-A-O यानि कैल्सियम ऑक्साइड दूसरा है C-A-O-H का हुल्ट वाइज जिसे कैल्सियम हाइड्र ऑक्साइड भी कहते हैं C-A-C-O-3 कैल्सियम कार्बोनेट कहते हैं और इसे चुना पत्थर या संगमर्मर का सुत्र भी से कहते हैं और D-O प्षन है C-A-कैल्सियम तो बताए इसका एंसर क्या होगा तो मैंने सब को पढ़के बता भी दिया कि कौन क्या क्या कहलाती है है ना रसाइनिक में आयू-PAC के अंतरगत लेकिन सुस्के बुजा हुआ चुना का जो नाम है केमिस्टी के अनुशार उसे कैल्सियम हाइड्र ऑक्साइड कहते हैं इसलिए चौदा का जोगा करेक्ट एंसर भी सही है ठीक है आईए पंद्रा क्वेसंस म नजरे डालते है जिसमें लिखा है आपके केमिस्टी के कि वेसन लिखा हुआ है पंद्रा कोशनस में ठीक है उसको सही संतुलिज समीकरण है बताना है कि कौन सी यह अबकिरिया है पहला है जेडेन जो एक्वेसन है पढ़ रहा हूं लिखा है जेडेन प्लस स्यू एसो पोर तीर का चिन जेडेन एसो पोर प्लस स्यू किस परकार की रसायने कब किरिया है पहला है लिखा हुआ सन योजन अब किरिया दूसरा है विस थापन अब किरिया सी है दिव विस थापन अब किरिया डी है वियोजन अब किरिया तो देखिए आईए आपको समझाता हूँ इसका कौन सा इंसर करेक्ट होगा देख रहे होंगे कि ZN plus CuSO4 जो हो रहा है तो CuSO4 यानि Copper Sulphate से Cu हट चुका है और उसके साथ ZNSO4 लग गया है यानि कि Cu का यहां से विस्थापन हो गया है विस्थापन का मतलब ही होता है हट गया है तो इस परकार जब कोई धातू दूसरे धातू को विस्थापित करती हो तो उस परकार की अब किरिया को विस्थापन अब किरिया कहते हैं इसलिए 15 का जो करेक्ट एंसर होगा 20 सही है बहुत सारे स्टुडेंट का कमेंट भी आ रहा है शुक्रिया इसी तरह से आप मेहनत किजिए आपको बहतरी सफलता मिलेगी आगे देखिए 16 परसन लिखा है कोई बिलियन निले लिटमस पत्रे को लाल कर देता है इसका पी एच मान होगा पहला कह रहा है पांच दूसरा है साथ सी है आठ और डी है 10 तो दिखिए एक ट्रीक है जब निला से लाल होता है ब्लू से रेड होता है तब जो बिलियन होता है वो अमली होता है और अमली का पी एच मान जो होता है साथ से क्या होता है कम होता है ठीक है ना बी आरे एक ट्रीक है ब्लू से अगर रेड हो तो वह जो होता है एसीड होता है और एसीड का जो पीएच मान होता है वो साथ से कम होता है और कोसंद भी आई कहा है कि कोई बिलियन निले लिटमस पत्रे को यानि निला है और फिर उसके बाद लाल हो रहा है यानि कि वह billion जो है, अमलिये है और अमलिये का प्येचमान साथ से कम होता है तो यहाँ साथ है, आठ है, दस है, जो कि साथ से यह तीनों मन ज्यादा हैं और एक बराबर है इसलिए हमारा जो इसमें से चारो अपसन से सबसे बहतरी और सटिक जो एंसर होगा, वो पाँच होगा ठीक है, सो लगा ए, आईए देखिए सत्रा कोशन, लिखा है कि और जेलिक अमले का प्राकिर्तिक स्रोथ निमलिकित में से कौन है यानि इसमें से बताना है कि किस फल में से, यहां जो फल लिखा हुआ है, किस में से औक जेलिक अमले पाया जाता है या निकलता है पहला है संतरा, दूसरा है टमाटर, C है सीर का, D है इमली तो देखिए मैं इसका एंसर बताता हूँ कि टामाटर से जो है औक जेलिक अमले पाया जाता है याद रखिएगा इमली जो होता है टर्टरिक अमले इमली में पाया जाता है और संत्रा में संत्रा में जो होता है एस्कॉर्विक एसीड है पाई जाते हैं एस्कॉर्बीक एसिट जो भी खट्टे पदार्त होते हैं उसमें एस्कॉर्बीक एसिट पाई जाते हैं और सिर्का में एसिटिक अमले पाई जाता है जबकि टामाटर में कौन सा अमले पाई जाता है ओकजेलिक अमले तो यहां पोस्टन में भी ओकजेलिक आ ठीक है इस में से बसkę अधिक किरियास इंजादू के बटाना है त्रո से होता है पोटैसियम कः होता है कि होता है के हैं इसके बाद कभे है काई तो अपको त्रीक से कहीं के बीच के उठा के दे दे उस्ट्रीक के माध्यम से आप उसका हर दम ही स्रटिक एंसर देंगे कि आपके अंदर कंफ्यूजिंग नहीं रहेगी है ना आगे देखिए आगे कोसे बहुत ही अच्छा कोसन एकवारेजिया जिसको रुवायल जल भी कहते है ना किस अनपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरीक अमले और सांद्र नाइट्रिक अमले का ताजा मिसरान उतार बहुत अच्छा कोसन से यह हर दम दो तीन सालों के अंतराल भी कोसन को रिपीट करता है बहुत है इसको ध्यान से सुनिएगा तो एकवारेजिया और सांद्र एकवारेजिया जो होता है जिसे रुवायल जल कहते है वह एच सी एल और एच इन ओ थिरी जिसे नैट्रिक अमलेकत का अनुपात होता है तो किस अनुपात में होता है देखिए यहां एक है और दर तीन है लेकिन अनुपात में यह जस्ट उल्टा हो जाता है थिरी पहले हो जाता है और एक बाद में हो जाता है जब भी अनुपात कुछे एच सी एल और एच अनु थिरी गा तो क्या होगा तीन अब आपके सामने देखी चार ओप्सन नजरा रहा है ना एक है तीन अनपात दुग एक दू अनपात तीन टीन अनपात आप धेक और लास्ट वन जो ऑप्सन है इसी दोनों में इस्टुडेंट लोग जो होते हैं गरबडा जाते हैं कनफ्यूज हो जाते हैं तो आप लोगों आज से मत गवड़ाएगा एक चुपा है एक चुपा है एक चेनो थिरी में तीन आया है जब इसका एंसर बताना हो तो इसी को रिभर्स करके उल्टा करके प्रतिलों करके जो आएगा होई होगा तो एक तीन का रिभर्स तीन एक होता होगा है इसलिए इसका एंसर भी सबसे सटिक जो होगा तीन एंसर तीन अपात एक होगा यानि क्यों निसका जो होगा C सही है आगे दिया है बीस बॉंड C, बॉंड H, डबल बॉंड O का परियाक्रयात्मक समून निमलीकिंस में से कौन है यानि कि इसको सौट रुप में C, H इसके बताना है किसका क्या नाम है कौन सा क्या सिल्ट समूव है बहुत अच्छा क्या सिल्ट समूव से भी कोशन आ जा रहा है पहला ऑप्षन है किटोन दूसरा है कार्बोक सिलिक हमले ऩो देखे पहला है किटोन का पुक होता है और सिये जो होता है को होता है पहला हिकसि का इस विल बहुतρεί जरुट है डीश है, clear? एच लगाना है इसमें एच लगते हैं एक यहां एच लगेगा एक यहां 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 एच लगेगा ठीक है पूछ रहा है कितने आबंद है न इस कईस पॉसंस में पूछ रहा है कितने आठ, नोव, दस, कितने आबंध है, दस, एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, तो टोटल कितने आबंध आए है, दस आबंध है ना, तो इसलिए प्रूपेन के आढ़विक सू, थी 3-H8 है, इसमें सा सन्युजा का आबंध कितने है, दस है, इसलिए 21 का होगा correct answer D से clear इसी तरह से आप लोगा ना आप लोग पर सिर्क रट्किया मत रट्टा मार के पड़ाई पंड़न से नहीं होता है समझना होता है इसलिए मैंने इसको समझाया कि कैसे दस सब्सक्राइब आप बंद होंगे मैं हर एक चारो option का answer भी खुल कर solution करके बता रहा हो कि चारो option मैंसे यही option क्यों होगा यह तीन option क्यों नहीं हो गया इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा वाज किजिए आपको सखारे options का भी answer बताऊंगा कि यह किसका answer है और यह किसका answer है और यह सब क्यों नहीं होगे ठीक है आएए आगे देखिए 22 question आदुनी का और साड़ी में पाएं से दाएं और जाने पर परमाडू साइज है पहला option है बढ़ता है परमाडू का अकार बता रहा है कर रहा है कि बढ़ता है दुसरा कर रहा है घटता है सी है और परिवर्थित रहता है डी इन में से कोई नहीं ठीक है अगर आपको 20 से दाएं जाये तो घटता है परमाडू का साइज है और उपर से नीचे आना हो अना उपर से नीचे तो परमाडू का साइज क्या होता है बढ़ता है यादर कि टेक टाइप का हुगा मैं दिया भाअ सिदाइं जाने पर परमाळू का सइच क्या होता है घटता है और उपर से नीच्चे आने पर बढ़ जायेगा और दाइं से बायँ वह यह वना तो भी बढ़ जायेगा तो इसमें पूचा है भाआ से दाएं तो दे खड़े खड़े कितने वर्ग ऐसे ऐसे बताना है अधुनिक आवर्षाणी पहला उप्षन है साथ दूसरा है नौ सी है पंदरा और डी है अठारा तो यह पंदरा और नौ वाला उप्षन इसी तरह से केंसिल आउट कर दीजिए क्योंकि ऐसा कुछ आवर्षाणी में नहीं हो इसलिए तेश का जो होगा डी सही है आईए अगला क्वेसंस में दिखाता हूं आप लोगों को ठीक है अम नजर आ रहा होगा चोविस क्वेसंस है जिसमें लिखा है कि एक छात्रे जाच प्रक्नली के लिए एक सोडियम बाइकार्गोनेट के तनु बिलियन को सारो भौमिक सुचक की कुछ बुन्द मिलाता है तो निमलिकित में से कौन रंग देखेगा पईला नीला दूसरा ओप्सन है हारा सी है नारंगी डी है पिला बताए इसका आप लोग एंसर क्या होगा देखिए तनु बिलियन को सारो भौमिक बौमिक डालता है तो उसका रंग जो होता है सोडियम बाइकर्बोनेट है तो सोडियम बाइकर्बोनेट का जो रंग होता है आप लोग याद रखेगा सोडियम बाइकर्बोनेट का जो होता है नीला होता है मिसले 24 का जो करेक्ट टेंसर होगा एक करेक्ट टेंसर है आगे देखिए 25 को असल आपको दिखा रहा हूं सही से ठीक है कलियर है लिक्षे जब मेगनिशियम पीता को जलाये जाता है तुद्पन आग कि लो होती है मने जो उत्पन आग होता है मुखिता को जलाये जाता है तो उत्पन जो आग होता है उसका जो लो होता है वो चमकीला उजला होता है कैसा होता है चमकीला उजला इसलिए 25 का जो होगा correct answer सी सही है आए 26 questions पढ़के बताता हूं जिसमें लिखा हुआ है कि एक जांच प्रकनली में लिये गए बिलियन में एक लोहे के किल को डुबाया जाता है ना तो आदे घंटे के बाद यह देखा गया कि बिलियन का रंग परिवर्तित हो चुका है उस जांच प्रकनली में बिलियन था कौन सा बिलियन था बताना है पाईला जेडेन एसोफोर दुसरा स्यू एसोफोर तिसरा एपी इसोफोर दी एड़ टू-एसोफोर का होलतराईज पहले लोहे के किल को डुबाया गया आदा घंटे के बाद देखा तो रंग परिवर्तित हो चुका है बदल चुका है तो बताना है कि वो बिलियन कौन सा था बताये देखे जब लोहे के किल का रंग चेंज़िए हो तो ज इसलिए इसका जो correct answer होगा 26 का भी सही है आईए आगे 27 पॉसंस पे निजरे डालते हैं निम लिखित में कौन सा यंत्रे का उपयोग रक्त दाब मापने के लिए किया जाता है रक्त दाब यानि की blood pressure को मापने के लिए किया जाता है पहला बैरोमीटर दूसरा मैनोमीटर सी एस सब्सक्राइब के लिए इनमें से कोई नहीं बैरोमीटर देखिए आपका जो पहला अप्शन जो नजरा रहा है बैरोमीटर इससे वाई मंडली दाब मापा जाता है रक्त दाब नहीं वाई मंडली दाब इसलिए यह उप्शन गलत है इनमें से कोई नहीं भी गलत है और ज जाता है इसलिए 27 का जोगा सबसे करेंट इंसर सी सही है आगे देखिया 28 कोशन है रक्त का कौन से अव्याव घायल अस्थान से रक्त सराव के मार्ग को रक्त का ठक्का बना कर अरूद करता है यानि जब किसी बेक्ती का हाथ कड़ जाता है तो उस हाथ के कोई भी सरीर का करना बंद होता है बताना है पहला है लाल रक्त को सिका है दुसरा स्वेत रक्त को सिका है सी है प्लेट लेज और डी है लसी का लसी का जो है मनुस्यों में नहीं पाया जाता है यह उप्सन को काट दीजिए मनुस में तीन परकार के खुन पाया जाता है एक कनाम रबी सी रोग परतिरोदक छंता लड़ने की इसी खुन से आदमी की बढ़ती है, इसलिए ये रोग परतिरोदक छंता में काम करता है WBC, इसलिए ये बी जो ऑप्सन है रॉंग हो गया, अब एक ही ऑप्सन बचा हुआ है प्लेटलेट्स, तो प्लेटलेट्स जो है मानुर शरीर में न रहा है इसके लिए शुक्रिया इसी तरह से मेनद कीजिए आगे देखिए 29 कोश्चन है और टू गरंतिक थायरोक्सिन हर्मोन बनाने के लिए क्या आवश्यक है, पहला शोडियम, दूसरा कलोरीन, सी है फास्पोरास, डी है इन में से सभी, बताइए इसका क्या एंसर होगा आएए मैं इसका बताता हूँ इसका एंसर 29 का कि आटू गरंतिक को थायरोक्सिन हर्मोन बनाने के लिए जो आवश्यक पदार्त है, उस पदार्त का जुनाम है शोडियम है, इसलिए 29 का जोगा एक करेक्ट एंसर है ठीक है, आएए 30 कोशन में नजरे डालते हैं, मस्तिस्क क कौन सबाग शरीर की इस्थिती तता संतुलन का अनुलक्षन करता है ना, इस्थिती को समालता है अनुलक्षन करता है, पहला अगरे मस्तिक, दुसरा मध्य मस्तिक, तिसरा है अनुमस्तिक, डी है इन मेंसे सभी, बताए आप लोग इसका क्या करेक्ट एंसर होगा, आएए म मैं इसका करेक्टेंसर बताता हूँ अनुमास्तिक्स जो है शरीर की संतुलन बनाये रखने में सहायता करता है इसलिए 30 का जो करेक्टेंसर होगा सी सही है आप सब का भी कमेंट सी आया सुक्रिया इसी तरह से मेंद किजिए आगे दिखिए 31 कोशन है पादप हार्मोन बताए इसका क्या एंसर होगा तो देखिए प्रोरोह के अनुभाग के लंबाई के ब्रिदी के लिए साइटुकाइनिन नमक हर्मोन के अश्रिक्ता होती है इसलिए 31 का जो है करेक्ट एंसर एस रही है आगे देखिए 32 जो सवाल है 32 में लिख्का है हाइड्रा में परजनन क किस विदिक के दवारा होता है पहला काईक प्रवर्धन के दवारा दूसरा जिवाणूर समा घेस के दवारा सी है मुकुलन दवारा और डी है विखंडन दवारा तो आए इसका जो सबसे सटिक एंसर है जो हैड्रा में जननन होता है उस विदी का नाम है मुकुलन क्या नाम मुगूलन इसलिए 32 का जोगा C सही है आगे देखिए 33 सवाल है पुस्प का कौन सा भाग प्राग कण बनाता है पहला पाहे दल नुसरा पंखुडी C है पुंकेशर D है इस्त्रीकेशर बताइए इसका क्या करेक्ट एंचर होगा आइए मैं बताता हूं पुस्प का जो आगे देखिए 34 कोशन है निमलिखित में से कौन मानों में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है पहला अंडा से दुसरा गरभा से C है डिम्ब वाहिनिया दी है डिम्ब वाहिनिया और C है शुक्रवाई का देखिए अंडा से गरभा से और डिम्ब वाहिनिया ये तीनों के त यानुकि क़ुर्ण जणन भागге। लेकिन शुक्र वाई ह्क जो है पूरुस जणन भागहें। इसलिए 34 जवह मादा जनन्तंर का पुछणायां नहीं है। यानि कि सुक्र वाई का मादा ऑच्छा जणन का भागव नहीं है। आए 35 questions दिखते हैं वंसागति नियमों का पर्ति पादन किस ने किया पईलर चार्ज डार्विद दुसरा रवार ठोक स्री एजेली बोस और डिया ग्रॉंगन जैनमोडन मेंडन बताईए आप लोग 35 का क्या एंसर होगा बताते हैं जो वंसागति नियमों का पर्ति पादन किया था इन्होंने मटर पर अपना परियोग किया था एक संकर परियोग और दिव संकर परियोग जिनको कहा जाता है ग्रॉंग जैनमेंडन यानि वंसागति नियमों का पर्ति पादन करने वाला का नाम है ग्रॉंग जैनमे यानि 35 का जो correct answer होगा D सही है आगे देखे 36 question यानि इस्तिरियों में link गुण सुत्र का जुग में होता है पहला xy दुसरा xx c है yy d है इन में से कोई नहीं तो देखे इन में से कोई नहीं option को काट दीजिए दीजिया बाकी क्योंकि कुछ answer इसमें से सही कि पर आयोटीन डालने से पहले पती के अल्कोहल में बुपाइ जाता हैं, इसा क्यों 고 chant मां भूल कर मां बताता हूं और हुआ इसका मुक्य कारण बसके कलोगे में को गूल लुवित को हुआ खुलने के लिए इसलिए 37 के जो एंसर होगा बीक करेक्ट एंसर है ठीक है आगे देखिए 38 कोस्चेन 38 लिखा है स्लाइट को सरव प्रतम कंपाउंड माईकुरोपिर से देखा जाता है स्लाइट को उसका साइज बताना है माईकुरोपिर लिखा है 5x पर 10x पर स्लाइट को सरव परतम कंपाउंड माईकुरोपिर से देखा जाता है उसका साइज था 10x पर इसलिए 38 का जो होगा करेक्ट एंसर भी सही है आगे इस वीडियो का मैं लास्ट कोर्सन्स बता रहा हूं एना करकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगी आप लोग का इतना सुपोर्ट मिला इसके लिए सुक्रिया आप लोग रेगुलर इस चैनल्स का सुपोर्ट कीजिए क्योंकि आपकी सुपोर्ट की बहुत परिशा में पूछते रहते हैं पहला द्वामी क्या उसरा सीनेप्स सीए एक्सों ली है अवेक तांत्रीका कोशिया कमद जो खाली अस्थान होता है उसे सीनेप्स कहते हैं इसलिए उन्चारिस का भी सही है तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने जो आपको 49 कोसन्स का सुलू करन दो दो से छो से अ किया उसे वीडियो में है एक्सवाब सीनेप्सियों आपको 50 को सुलूदे खाली अजय चुलूदे एक्स प्राद़न दो किस्वा टांत्रीका करता है उन्चार दोस्तों एक्सवान… एक्सुलूदे